इस वक्त 5G को लीड कर रहा है, 6G को भी लीड करने वाला है इंडिया। और 12 GB data पर पर्सन यूज़ करता है पर मंथ इंडिया में। और टेक्नोलॉजी के लिहाज से आप सब जानते हैं कि इंडिया हमसे बहुत ज़्यादा आगे है।
बिल गेट्स से एक दफ़ा पूछा गया था कि अगर आपको एक इदारे से रिक्रूटमेंट की इजाज़त हो, एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आप सिर्फ ले सकें, तो वो कौन सा इदारा होगा? तो उन्होंने कहा था IITs।
UAE अब दुनिया का सबसे बड़ा टी इंपोर्टर फ्रॉम इंडिया बनता चला जा रहा है।
अगर मैं उनकी IIT की बात करूं तो इस वक्त हमारी जो गल्फ़ कंट्रीज़ है वो इस ताक में है कि इंडिया अपनी IIT की ब्रांच हमारे मुल्क में मुतारिफ़ कराए, इंट्रोड्यूस करवाए।
डेफिनेटली मैं ये चाहूँगा।
उन्होंने America the biggest super power on the planet घुटनों के बल कर दिए।
पाकिस्तान में आप दुनिया का बेहतरीन फाइनेंस मिनिस्टर भी ले आएंगे, इकोनॉमिस्ट ले आए, वो फेल हो जाएगा।
इंडिया तो टोटली हमारे अगेंस्ट है, कोई भी काम हो, इस वजह से हमें इंडिया को प्रेफर नहीं देना चाहिए किसी भी शोबे में, वो जो भी आप कह रही हैं।
हमने हमेशा मजहब में से पैसे बनाए, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि हमारे लिए जो इस्लाम है एक फॉरेन रिलीजन है। हमने उसमें हिंदुइज्म को मिक्स कर लिया है, इंडियन कल्चर को मिक्स कर लिया है, बल्कि अब तो बॉलीवुड की मूवियों को भी उसमें जिस तरीके से नातों के साथ म्यूजिक लगा के वो गानों की टोन पे नातें गाते हैं।
पाक स्टडीज के अंदर जो कुछ लिखा हुआ है कि 1947 में हम भुक्कड़ थे, फ़कीर थे, हमारे पास खाने को कुछ नहीं था, हम तबाह हाल थे, हमारे सारे पैसे इंडिया खा गया, सब हम कंगले थे, भिखारी थे, हम दरख्तों की कलमें काट के हम लिखा करते थे, ये सब नॉनसेंस था। पाकिस्तान 1947 में इस खित्ते में तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक में शामिल था।
आज आपके चाइना बॉर्डर के ऊपर America is doing military exercises with the Indian army. India ने S-400 लिया जब रशिया से, तो अमेरिका ने आंखें मुंह दूसरी तरफ कर लिया। जब टर्की ने लिया तो उस पर एम्बार्गो लगा दिया गया, सैंक्शंस लगा दी।
अगर आप रियलिस्टिकली देखें तो हम जिस सतह पे खड़े हैं किसी भी हवाले से, इन्फ्लेशन, अनएम्प्लॉयमेंट या जो हमारी जो क्रेडिबिलिटी के गिरना है, हम।
सो जय नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप अमेरिका को किसी भी कंट्री से कंपेयर करेंगे तो एक चीज़ उनसे अलग ही मिलेगी, वो है टेक्नोलॉजी का। क्योंकि आपको पता है कि अमेरिका की टेक्नोलॉजी कितनी आगे है। क्योंकि जैसे आपको पता है कि टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन में अमेरिका बाकी पूरी दुनिया से कितना ज़्यादा आगे है, इसलिए वहाँ वर्ल्ड सुपर पावर कहा जाता है अमेरिका को। पर अब भारत अमेरिका की मोनोपोली को तोड़ने में आगे निकल और दोस्तों पूरी दुनिया मान रही है कि आने वाले 50 से 100 साल में भारत का ही राज होगा टेक्नोलॉजी के अंदर।
और दोस्तों इन सब में सबसे अहम किरदार है वो है इंटरनेट का। और दोस्तों रिसेंटली एक रिसर्च के मुताबिक जहां अमेरिका में इंटरनेट यूज़र्स कम होते जा रहे हैं, उसके विपरीत भारत के अंदर कितने ज़्यादा इंटरनेट यूज़र्स बढ़ते जा रहे हैं। आपको जैसा पता होगा अब 5G भी अपने इंडिया के अंदर लॉन्च हो चुका है। तो चलिए दोस्तों इसी पर पाकिस्तान मीडिया का रिएक्शन देखते हैं कि उनका क्या कहना है। और दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत।
एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में internet system is about to the end, और अगर हम पूरे वर्ल्ड में इंटरनेट की ट्रैफिक की बात करें तो ज़्यादातर 50% कंट्रीब्यूशन मिलकर करता है इंडिया और चाइना। 21% तक इंडिया की कंट्रीब्यूशन, अगर हम आज से 10 साल पहले की बात करें तो 2% कंट्रीब्यूशन इंडिया से जाती थी और 10% कंट्रीब्यूशन जाती थी चाइना से। लेकिन अब रिपोर्ट के मुताबिक और वर्ल्ड बैंक के कहने के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि due to zero Covid policy अब जो चाइना है वो भी क्राइसिस में जा रहा है, डाउनफॉल में जा रहा है और इसी सेक्टर में हमें नुमाया किरदार नज़र आने वाला है अपनी ही नेबरिंग कंट्री इंडिया का, कि वो इस सेक्टर में लीड करने वाला है और उसकी कंट्रीब्यूशन इस सेक्टर में और बढ़ने वाली है।
इंडिया तो टोटली हमारे अगेंस्ट है, कोई भी काम हो, इस वजह से हमें इंडिया को प्रेफर नहीं देना चाहिए किसी भी शोबे में। वो जो भी आप कह रही हैं, हमारी इंडिया के साथ शुरू से ही नहीं बनती और वो लोग हमें वैसे ही बुरा समझते हैं, स्पेशली जो मुस्लिम्स हैं हम। तो इस वजह से जो भी है ना, हमें इंडिया के ऊपर ज़रा सा भी वो नहीं करना चाहिए। अभी नहीं, हम अच्छा समझते हैं, लेकिन उनकी जो लीडरशिप है ना, वो हमें अच्छा नहीं समझती।
हम उनको अच्छा समझते हैं, उनकी लीडरशिप क्यों आपको अच्छा नहीं समझती? और उनकी लीडरशिप हमें हमारे लिए उन्होंने फंडिंग की है ये सैलाब में, इससे हम लोग उनसे चीज़ें लेते हैं वहाँ से।
क्योंकि वो
हम लोग ये कहते हैं ट्रेड नहीं हो रही, लेकिन हम लोग वहाँ से चीज़ें मंगवाते हैं। वहाँ के मुसलमानों को वहाँ की लीडरशिप सपोर्ट कर रही है अगेंस्ट, तो फिर हम भी उनके हैं, क्योंकि आप यहाँ पर खड़े होकर उनके अगेंस्ट ही बात करें।
मैं उनके अगेंस्ट इस वजह से बात कर रहा हूँ कि हमने कोविड में उनको इतनी इमदाद की है, लेकिन वो उनको हेलीकॉप्टर्स दिए हैं यहाँ से और वो ऑक्सीजन सिलेंडर्स दिए हैं उनको।
क्या इमदाद की है? नहीं, उन्होंने रिजेक्ट कर दिए थे, नहीं ली थी, नहीं दिए थे, नहीं लिए थे, उन्होंने खुद टैकल किया था।
तो अच्छा चलें, बाकी जो भी आप देखें, वो क्रिकेट मैच की बात है, आईसीसी ने उन पे दबाव डाला है कि वो पाकिस्तान में जाके मैच खेलें, जो उनका पेंडिंग पड़ा है सीरीज़ है, वो ये भी नहीं खेल रहे, ठीक है, वो हमें अच्छा ही नहीं समझते, इस वजह से हमें उनके साथ मतलब कि वो कहते हैं जी यहाँ पे कोई दहशतगर्दी है, ये है वो, यहाँ के हालात ठीक नहीं है, ऐसे करके, तो इस वजह से।
किस सिलसिले में अच्छा नहीं समझते?
और वो बेसिकली जो मेन चीज़ है ना, वो इस्लाम के ख़िलाफ़ है। आपको पता होगा वहाँ पे बाबरी मस्जिद पे कितना तशद्दुद हुआ, वहाँ पे लोगों को कैसे मुसलमानों को कैसा मारा जाता है, उनको अच्छा नहीं समझा जाता। इस वजह से मैं कहता हूँ कि इंडिया की तो बात ही नहीं करनी चाहिए।
हमारे 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं।
और एक भी हमारी यूनिवर्सिटी जो है वो टॉप की दुनिया की 400 जो यूनिवर्सिटियां हैं, एक भी यूनिवर्सिटी उसमें नहीं आती। और बिल गेट्स से एक दफ़ा पूछा गया था कि अगर आपको एक इदारे से रिक्रूटमेंट की इजाज़त हो, एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आप सिर्फ ले सकें, तो वो कौन सा इदारा होगा? तो उन्होंने कहा था IITs। और इस वक्त जो है 23 IITs हैं। 50s में उन्होंने शुरू किया था एक एक IIT से, और आज 23 हैं और पूरी दुनिया उनका लोहा मानती है।
बिल्कुल। चौधरी साहब, आपको MIT में एडमिशन मिल जाएगा, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में, लेकिन आपको IIT में एडमिशन जो है is toughest than the MIT। अब मैं उसके बारे में बताना चाहूंगा कि आपकी यूनिवर्सिटियां क्यों नहीं है पाकिस्तान। आपकी इस वक्त 5 से 10 हजार लोगों को मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से they are, I call them ruling elite। उस रूलिंग एलीट के अंदर आपके सियासतदान भी मौजूद हैं, उसके अंदर आपका हर वो पाकिस्तानी मौजूद है जिसके पास इख्तियार है और वो जब उस इख्तियार को वो अब्यूज करके लंबे चौड़े तरीके से पैसे कमा रहा है। वो उसका एक फैशन है, या तो उसकी बीवी फॉरेन सिटीजन है और या उसके बच्चे फॉरेन सिटीजन है। अगर नहीं है तो फिर भी ये जो 5 से 10 हजार रूलिंग एलीट है, इनके बच्चे पाकिस्तान में नहीं पढ़ते। वो ए लेवल, ओ लेवल करते हैं, लंदन आ जाते हैं या अमेरिका आ जाते हैं। तो वो फिर पाकिस्तान में यूनिवर्सिटियां क्यों बनाएंगे वो? बल्कि उनको तो वो उनकी ख्वाहिश तो ये होगी जो चल रही है यूनिवर्सिटियां उनको भी बंद कर दें, क्योंकि उनका कारोबार चलता रहे। आपने देखा है, आप चौधरी साहब, मेरा अलमिया ये है, खान साहब, इमरान खान साहब ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट, हमारे बिलावल भुट्टो साहब ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट, हमारे जितने रूलिंग एलीट है, खान साहब की कैबिनेट थी सारी की सारी यहां अमेरिकन और ब्रिटिश थी सारी।
जी।
मेरा ये क्वेश्चन है, जब ये एयरपोर्ट से उतरते हैं जहाज से तो ऑक्सफोर्ड की डिग्रियां फाड़ के चले जाते हैं। इनको पता है अमेरिका और बर्तानिया ने किस तरह तरक्की की है। इनको पता है कि अमेरिका में, बर्तानिया में इन्फ्लेशन की वजह से 3 महीनों में 3 प्राइम मिनिस्टर चेंज हुए हैं। वो जो बोरिस है वहां पे, जो उनके जो प्राइम मिनिस्टर थे, वो वहां पे वो जुलूस निकाल रहे हैं कि मैं इंग्लैंड को आग लगा दूंगा। वो कह रहे हैं मुझे जमहूरियत पे उस पर यकीन नहीं है। वो कह रहे हैं कि इंग्लैंड को सिर्फ मैं ही बचा सकता हूं। लेकिन हमारे स्टैंडर्ड डबल क्यों है? मिसालें तो खान साहब रोजाना ऑक्सफोर्ड की देते हैं, भारत रोजाना मिसालें देते हैं इंग्लैंड की और अमेरिका की। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की तरफ क्यों नहीं जाते? अपनी अपोजिशन में बैठ के इन्होंने क्यों नहीं गुजारा किया?
अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना, कमेंट जरूर करना, अपनी राय जरूर बताना कि क्या लगता है क्या होगा, और सब्सक्राइब कर लेना ऐसी न्यूज़ देखने के लिए। और दोस्तों एक लाइक जरूर कर देना, क्योंकि यार वीडियो बहुत मेहनत से बनती है, बहुत ज़्यादा रिसर्च करके लाना पड़ता है, बहुत मेहनत लगती है, तो आपका एक लाइक मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ा देगा। बाकी मिलता है अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।